Hello everyone, welcome back to our YouTube channel NURSING 2 NORCET. I hope you all doing well and BSc Honours Nursing की प्रिपरेशन आप अच्छे से कर रहे होंगे। लास्ट वीडियो हमने देखा था अपना फिजिक्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, तो उसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस लोगों ने कमेंट्स में बताया था कि उनके राइट हुए थे और कुछ लोगों के लिए वो बहुत टफ था। तो मैं फिर से बोलूँगी, फिज़िक्स करने के लिए आपको सारे फॉर्मूले लर्न होने चाहिए और जो हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं एटलीस्ट 20 टू 23 फॉर्मूलेज तो आपको उसी क्वेश्चंस में लर्न हो जाएंगे, ठीक है। तो अभी तक जो लोग कॉपी और पेन लेके नहीं बैठे हैं, कॉपी पेन लेके बैठ जाइए और मेरे साथ क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए। अगर क्वेश्चन सॉल्व नहीं भी कर पा रहे हैं तो एटलीस्ट वो सारे फॉर्मूले जो भी क्वेश्चंस में आ रहे हैं उसे नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। लास्ट क्लास में हमने 15 क्वेश्चंस डिस्कस किए थे और अब हम जा, करने जा रहे हैं नेक्स्ट 15 क्वेश्चंस को discuss. Okay, so here is your sixteenth question. तो क्वेश्चन नंबर 16 है हमारा, a proton and electron have same velocity, what should be ratio of their momentum. तो मोमेंटम को हिंदी में कहते हैं संवेग। तो संवेग पूछा हुआ है प्रोटॉन और एक, एक इलेक्ट्रॉन का, दोनों की वेलोसिटी यानी जो वेग है वो सेम है, बराबर है। तो हमें पता होना चाहिए मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है। तो मोमेंटम का फॉर्मूला होता है, आपको यहाँ पे दिख रहा है P is equals to, P से डिनोट करते हैं मोमेंटम को, एंड फॉर्मूला होता है उसका मास इनटू में वेलोसिटी। तो यहाँ पे प्रोटॉन का मास हमारे पास क्या होगा, मास ऑफ प्रोटॉन, और इलेक्ट्रॉन का मास क्या होता है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, दोनों का मोमेंटम हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाय their velocity. तो उन्होंने हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि रेशियो क्या होगा, तो रेशियो हो जाएगा हमारे पास, क्वेश्चन में दिख रहा है आपको, momentum of proton upon momentum of electron. क्योंकि दोनों की वेलोसिटी सेम थी तो वेलोसिटी से वेलोसिटी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास बचेगा M P upon M E, ठीक है। तो ये तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन था, आई होप ये सब आपने सॉल्व कर लिया हो। तो क्वेश्चन नंबर 17 है, a magnet of magnetic dipole 1.5 joule per tesla kept in a magnetic field of 2 tesla perpendicular to it, calculate torque acting on it, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको समझ में आया, एक मैग्नेट है जिसका डाइपोल उन्होंने गिवन दे रखा है क्वेश्चन में, उसे एक मैग्नेटिक फील्ड जिसका 2 टेस्ला मैग्नेटिक फील्ड है उसके परपेंडिकुलर रखा है, तो दोनों के बीच का एंगल कितना होगा, परपेंडिकुलर वर्ड से पता चल रहा है 90 डिग्री होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन में बोला है कि जो उस मैग्नेट के ऊपर टॉर्क लगेगा उस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, वो हमें निकालना है। तो सबको याद हो जाना चाहिए कि टॉर्क का फॉर्मूला होता है एम बी साइन थीटा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपको दिख रखा है कि torque is equal to tau से डिनोट करते हैं टॉर्क को, तो यहाँ पे फॉर्मूला उसका M cross B, vector product है, और वेक्टर प्रोडक्ट को जब भी तुम सॉल्व करते हो तो साथ में आता हमेशा साइन थीटा, और यहाँ पे जो थीटा की वैल्यू है वो हमारे पास क्या है, 90 डिग्री, तो साइन 90 की वैल्यू कितनी होती है, वन, ठीक है। तो sine ninety is equals to one होता है। तो आप जब इस पूरे फॉर्मूले को सॉल्व करोगे तो देन आपके पास आंसर आ जाएगा torque is equals to three newton metre, ठीक है। ये भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन था। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ओके, क्वेश्चन नंबर 18 है, calculate magnetic field produced by a circular coil of radius 2 metre carrying a current of 2 ampere. तो ये भी आपको बहुत पता होना चाहिए कि जो एक सर्कुलर कॉइल होता है उसके ऊपर मैग्नेटिक फील्ड कितना लगता है। ये भी इसका भी एक फॉर्मूला है, बी इज इक्वल्स टू यानी magnetic field is equals to होता है mu naught I upon two R. I क्या है यहाँ पे करंट और टू आर क्या है रेडियस। म्यू नॉट की वैल्यू कांस्टेंट रहती है और वो कितनी होती है four pi into ten raise to the power minus seven. तो सारी वैल्यू गिवन है, क्वेश्चन में वैल्यू डालो और यहाँ पे आपको आंसर मिल जाएगा। देखो सारी वैल्यूज़ यहाँ पे कट हो गई तो हमारे पास सिर्फ बचा है four pi into ten raise to power minus seven जो कि म्यू नॉट की वैल्यू है अपॉन टू। इसको फर्दर सॉल्व करके हमारे पास आ जाएगा राइट आंसर। ये भी बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन था, पर सिंपल तभी लगता है जब तुम्हें फॉर्मूले याद हो। अगर तुम्हें फॉर्मूले ही नहीं पता होगा कि एक सर्कुलर कॉइल है उस पर मैग्नेटिक फील्ड लगने का फॉर्मूला कितना होगा, तो ये क्वेश्चन सिंपल जो है वो तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा टफ हो जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ओके, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 19 है हमारे पास, calculate the current in L R circuit having A C voltage of 220 volt and 50 hertz frequency, inductor of inductance 1.5 henry and resistance of 15 ohm. ठीक है, तो हमें करंट कैलकुलेट करना है। तो करंट कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास वोल्टेज और रेजिस्टेंस दोनों होना चाहिए। तो आ, हमारे पास रेजिस्टेंस कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला होता है, यानी इम्पिडेंस कैलकुलेट, अगर एक सीरीज में कोई सर्किट होता है, कॉम्बिनेशन सर्किट है, तो उसके लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। तो उसके लिए अभी यहाँ पे हमारे पास कैपेसिटर एब्सेंट है, तो यहाँ पे जो हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे इम्पिडेंस निकालने के लिए, तो वो यूज़ करेंगे हम इम्पिडेंस यानी Z is equals to under root R square plus omega L का होल स्क्वायर, ठीक है। तो क्योंकि हमारे पास यहाँ पे इंडक्टर और रेजिस्टेंस है, इसीलिए इन दोनों का लगा। अगर कैपेसिटेंस होता तो एक और फॉर्मूला इसमें ऐड हो जाता, ठीक है, उसका रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे जो सारी वैल्यू दे रखी है आपको, आर की वैल्यू गिवन है, एल की वैल्यू गिवन है और आपको ओमेगा की वैल्यू पता है 100 पाई होती है, तो वो वैल्यू सारे डाल के आप कैलकुलेट कर सकते हैं इसे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा, हम देख रहे हैं कैलकुलेट करने के बाद हम, बाद हमारा आंसर आया अंडर रूट सिक्स नाइन्टी सिक्स। अब करंट निकालने के लिए वोल्टेज पता होना चाहिए और रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस हमने निकाल लिया, वोल्टेज सर्किट में गिवन है 220 वोल्ट, वैल्यू डालो and then you will get the right answer. ये भी सेम फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, यहाँ पे भी आपको कुछ दिमाग लगाना नहीं था एक्स्ट्रा, ठीक है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, give an example of diamagnetic material. तो डायमैग्नेटिक मटेरियल के एग्जाम्पल्स देने हैं, तो बहुत सारे एग्जाम्पल है आपके पास। अभी कुछ एग्जाम्पल जो मैंने दे रखा है वो है water, wood, plastic, copper, mercury, gold, bismuth, ठीक है। तो पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं, डायमैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं। लास्ट ईयर डायमैग्नेटिक पूछा, इस बार पैरामैग्नेटिक या कुछ इस टाइप के क्वेश्चंस, अलग टाइप के भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, arrange the microwave, visible light, UV rays in decreasing order of wavelength. तो किसी भी चीज़ को decreasing order of their wavelength में अरेंज करने के लिए आपको जो पूरी सीक्वेंस है वो सारे जितने भी रेज हैं उनकी सारी सीक्वेंस आपको लर्न होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन में दे रखा है सीक्वेंस डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया हुआ है, ठीक है मैंने। तो आप देख सकते हैं, अगर आपको याद नहीं है तो आप याद कर लो भी। तो डिक्रीजिंग ऑर्डर का मतलब है जो सबसे नंबर वन पे उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है और जो एट द एंड है वो उसकी सबसे कम है। तो सबसे पहले हमारा जो नंबर वन है वो क्या है हमारे पास, रेडियो वेव्स, उनकी सबसे ज़्यादा वेवलेंथ है। Then microwave, then infrared, then visible, then UV rays, then X rays and finally last में हमारी आती है गामा रेज। तो ये decreasing order of their wavelength है। तो अगर मैं तुमसे क्वेश्चन पूछूं इनकी फ्रीक्वेंसी की डिक्रीजिंग ऑर्डर क्या होगी तो वो मुझे बताओ, ठीक है। ओके, तो क्वेश्चन में तीन चीज़ें पूछी थी, तो तीन क्वेश्चन में तीनों में सबसे ज़्यादा जो वेवलेंथ है वो किसकी होती है, माइक्रोवेव की, ठीक है। उसके बाद कौन आता है, visible light, and finally last में आता है हमारा यूवी रेडिएशन। तो किसी भी सीरीज़ को सीक्वेंस में अरेंज करना अकॉर्डिंग टू देयर इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग, उसके लिए आपको पूरी की पूरी सीरीज़ याद होनी चाहिए, ठीक है। और ये तो बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, ये आप याद कर सकते हो। अभी ये यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन पूरा प्रिपेयर हो गया, ठीक है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे चलते हैं। A current increases from 10 ampere to 20 ampere in 10 seconds. Calculate the current rate. अब एक चीज़ हमेशा अपने दिमाग में रखना, आप फिजिक्स कर रहे हो, ठीक है, जहाँ पे भी वर्ड आ जाता है रेट, जब भी भी वर्ड आ जाता है रेट, तो रेट का मतलब होता है जो भी उन्होंने हमें चीज़ दी हुई है उसे हमें डिवाइड करना है टाइम से। रेट का मतलब ही होता है कि पर यूनिट टाइम में वो चीज़ क्या हो रही है, उसको हम रेट कहते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि टेन एम्पियर से ट्वेंटी एम्पियर करंट इंक्रीज हो गया, तो उसका करंट रेट क्या है। तो रेट के लिए डिवाइडेड बाय हमेशा टाइम आएगा और चेंज निकालने के लिए आपको क्या करना होता है, हमेशा माइनस करना होता है। तो इस क्वेश्चन में हम माइनस करेंगे करंट को, तो twenty minus ten upon ten, तो क्या मिल जाएगा आपको, वन एम्पियर पर सेकेंड। यानी जो रेट इन रेट जो हो रहा है करंट का वो क्या है आपका पर सेकेंड, यानी एक सेकेंड में वन एम्पियर का चेंज आ रहा है, ठीक है। ये भी बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन था, बहुत बहुत ज़्यादा सिंपल, ठीक है।
लास्ट जो टाइम हमने सेशन किया था उसमें आपका बहुत ज़्यादा जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट हो गए होगे आप, लेकिन आज जो हम कर रहे हैं उसमें बहुत सिंपल क्वेश्चंस हैं, तो आई होप कि आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा और आप थोड़ा सा इम्प्रूव करोगे और अच्छे से करोगे। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 पे। 23 हमारे पास क्वेश्चन है हमारा रे ऑप्टिक्स से, और क्वेश्चन है हमारे पास what is the focal length of a convex lens of refractive index 1.5 and radius of curvature 30 centimetre. ठीक है, तो सबसे पहले अपने दिमाग में घुसाओ और ये याद करो कि फॉर्मूला क्या होता है इसको निकालने के लिए। तो फॉर्मूला देखो सबसे टॉप पे लिखा हुआ है आपके पास 1 upon F, F is your focal length equals to mu minus one. तो म्यू जो है वो यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मटेरियल नहीं है, म्यू है यहाँ पर रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, यानी कि आपका जो कंपैरिजन टू जो एयर है या जिस मीडियम में वो लेंस रखा हुआ है उसके कंपैरिजन में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है वो आपका रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। ठीक है, तो रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है लेंस है, तो ऑब्वियसली जो एयर वाटर अगर मेंशन नहीं है तो हमारी लाइट कहाँ से आ रही है, एयर से आ रही है। तो हमारे यहाँ पे जो रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा वो क्या हो जाएगा, refractive index of the medium upon refractive index of the air, और एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है 1, तो हमारे पास रिलेटिव वाला जो आंसर है वो क्या हो जाएगा 1.5। ठीक है, आर वन और आर टू है, तो आर वन और आर टू की वैल्यू आपको पता होना चाहिए, रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखा है दोनों का, दोनों साइड का। ठीक है, अब क्वेश्चन में वैल्यू डालो और हमेशा याद रखना कि लाइट की डायरेक्शन में जो जाती है वो हमेशा पॉजिटिव लेते हैं और उससे अवे जाती है उसको हम नेगेटिव वैल्यू पुट करते हैं। ठीक है, तो सारी वैल्यू डालने के बाद आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएगा। देखो म्यू माइनस वन है, हमने डाल दिया one upon R one minus one upon R two कर दिया। आर टू की वैल्यू नेगेटिव ली है क्योंकि उसका अवे फ्रॉम द लाइट की डायरेक्शन है। ठीक है, वैल्यू को कैलकुलेट करो, आपके पास आंसर आ जाएगा focal length is equals to 30 centimetre. चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, ये भी एक फॉर्मूला बेस ही क्वेश्चन था। अब कैलकुलेट द नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 24 है, calculate resolving power of a telescope when light of wavelength 540 nanometer is used and diameter of the objective lens is 6 millimeter. तो हमें रिजॉल्विंग पावर निकालनी है एक टेलीस्कोप की, ठीक है, जिसकी वेवलेंथ इन्होंने कितनी दे रखी है, कितना यूज होता है लाइट की वेवलेंथ 540 नैनोमीटर, और जो ऑब्जेक्टिव लेंस है ना उसका डायमीटर है 6 मिलीमीटर। तो सबसे पहले क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको क्वेश्चन का फॉर्मूला आना चाहिए। रिजॉल्विंग पावर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, तो रिजॉल्विंग पावर निकालने का फॉर्मूला है 1 अपॉन, नोट डाउन कर लो जिसको ये फॉर्मूला याद नहीं है, 1 upon resolving power is equals to होता है 1.22 multiplied by wavelength upon diameter of the objective lens. Wavelength given है, डायमीटर गिवन है, आपको निकालना क्या है, रिफ्लेक्ट रिजॉल्विंग पावर। फटाफट फॉर्मूले में सारी वैल्यू पुट करो और तुम्हें मिल जाएगा तुम्हारा राइट आंसर। ठीक है, तो नेक्स्ट दिख रहा होगा आपको, नेक्स्ट स्टेप में हमने इसको रेसिप्रोकेट कर दिया तो डी हमारा ऊपर आ गया, बाकी चीज़ें नीचे चली गई, वैल्यू पुट कर दिया हमने, सबकी वैल्यू गिवन थी क्वेश्चन में, और आपके पास आंसर आ गया रिजॉल्विंग पावर कितना है, 9107 is your resolving power. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये मैंने लास्ट जब अपनी एक वीडियो बताई थी जिसमें सिलेबस बताया था और क्वेश्चंस डिस्कस किए थे, तो मैंने ये भी बताया था कि बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं wave optics, ray optics. Wave optics में डी ब्रोगली वेवलेंथ पे क्वेश्चन आता है, तो यहाँ पे आ चुका है आपका एक question based on your de Broglie wavelength. तो क्वेश्चन नंबर 25 है, calculate the de Broglie wavelength of O two at 300 kelvin. तो वेवलेंथ निकालनी है और ऑक्सीजन दे रखा है उन्होंने और टेम्परेचर गिवन है 300 केल्विन। तो सबसे पहले आपको क्या निकालनी है, आपको वेलोसिटी निकालनी है। ठीक है, रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी। तो यहाँ पे देखते हैं रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है। जब तक फॉर्मूला नहीं पता होगा तो मैंने बताया कि फिजिक्स फॉर्मूले पे ही आधी से ज़्यादा बेस्ड है, फॉर्मूले लर्न नहीं होंगे तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है under root three R T by M. Three की वैल्यू तुम्हें पता होनी चाहिए, आर हमारा कांस्टेंट है, टी टेम्परेचर है और एम है हमारा मोलर मास। ठीक है, मोलर मास यहाँ पे किसका हम काउंट करेंगे, ऑक्सीजन का काउंट करेंगे। तो ऑक्सीजन का मोलर मास कितना होता है, 32। ठीक है, सारी वैल्यू डालो अंदर और वहाँ से तुम्हें सबसे पहले क्या मिल जाएगी आपकी रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी। तो रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी हमारे पास आ गई है 15 metre per second. Now de Broglie wavelength का फॉर्मूला क्या होता है, डी ब्रोगली वेवलेंथ यानी लैम्डा इज इक्वल्स टू होता है H upon P. P what is P, P is your momentum. तो यहाँ पे अगेन एक दूसरा फॉर्मूला आ गया आपके पास। जो लोग कहते रहते हैं फॉर्मूला लिखवा दो, इन जो हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं इसमें कम से कम आपको थर्टी टू थर्टी फाइव फॉर्मूले मिल गए होंगे अब तक। ठीक है, तो lambda upon lambda is equals to होता है H upon P, P is your momentum और एच क्या है हमारे पास प्लैंक्स कांस्टेंट। तो एच की वैल्यू होती है six point six two six into ten raise to the power minus thirty four. H की वैल्यू कांस्टेंट है, ये आपको क्वेश्चन में नहीं गिवन होगी, आपको खुद याद रखनी पड़ेगी कि एच की वैल्यू क्या होती है। ठीक है, अपॉन मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि डी ब्रोगली वेवलेंथ हम कैलकुलेट कर रहे हैं, तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है nine point one into ten raise to the power minus thirty one. I guess आपको ये वैल्यू याद होगी, आपको पता होगा क्योंकि ये तो बहुत बेसिक है। ठीक है, और वेलोसिटी हमने 15 कैलकुलेट करी है, तो यहाँ से सारी वैल्यू डालने पे आपके पास आंसर आ जाएगा lambda is equals to four eighty five into ten raise to the power minus seven. अगर ऐसा लगता है कि मैं बहुत फास्ट, ज़्यादा फास्ट कर रही हूँ तो आप वीडियो को पॉज करो, देन क्वेश्चन सॉल्व करो, फिर मैच करो कि आपका आंसर राइट है या रॉन्ग है। ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपका न्यूक्लियर रिएक्टिविटी पे। तो क्वेश्चन नंबर 26 है, calculate energy released in the following nuclear reaction. तो न्यूक्लियर रिएक्शन आपको यहाँ पे दिख रहा है, इतना बड़ा सा जो लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे अगर, अगर आपसे पूछा जाए व्हाट इज़ क्यू, तो क्यू है आपकी रिलीज्ड एनर्जी और यही हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो यूरेनियम जो है वो डिकम्पोज हो रहा है, थोरियम और हीलियम में कन्वर्ट हो रहा है, साथ में कुछ हीट एनर्जी रिलीज हो रही है और हमें वो बताना है कि वो एनर्जी जो रिलीज हुई है वो क्या होगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम मास डिफेक्ट का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। मास डिफेक्ट का फॉर्मूला होता है mass of product minus mass of reactant, मतलब sum of mass of reactant and sum of mass of product, दोनों को अगर माइनस करने पे जो वैल्यू मिलती है दैट इज आवर मास. सारी वैल्यू क्वेश्चन में देखो, क्वेश्चन में सारी वैल्यू दे रखी कि मास ऑफ यूरेनियम कितना था, थोरियम कितना था, हीलियम कितना था, सारी वैल्यू यहाँ पे पुट करो। पर जो ये वैल्यूज आएंगी ना, जो, जो ये मास है, ये सारे के सारे मास जो हैं, ये देखो सबकी यूनिट क्या है, यूनिफाइड मास है यू, और एक unified mass is equals to how many mega electron volt होता है, तो वो होता है हमारा 931.5। जरूरी नहीं है कि ये क्वेश्चन में गिवन हो, अभी ये क्वेश्चन में गिवन है कि one unified mass is equals to 931.5 mega electron volt होता है, जो कि एक एनर्जी की यूनिट है। क्वेश्चन में जरूरी नहीं है कि गिवन हो, ये ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए, माइंड में होना चाहिए, टिप्स में होना चाहिए कि one unified mass is equals to how many mega electron volt होते हैं। ठीक है, तो सारी वैल्यू डालने के बाद हम मल्टीप्लाई कर देंगे उसको 931.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से, क्योंकि सारी वैल्यू को सम और माइनस करने पे हमारा जो यूनिट हो, होगा वो यू में आएगा और one U is equals to 931.5 mega electron volt है। वैल्यू डालने के बाद आपके पास आ जाएगा रिलीज एनर्जी और वो है हमारे पास 4.25 mega electron volt. I am again repeating, अगर जिसे ऐसा लग रहा है कि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा फास्ट हो रहे हैं तो प्लीज़ उसे वहीं पॉज करो, क्वेश्चन सॉल्व करो, देन उसके बाद अगेन री वो रिज्यूम करके आंसर देखो कि क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन आ चुका है एटॉमिक फिजिक्स से। तो सबसे पहले इसको सॉल्व करने के लिए आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए कि एनर्जी रिलीज्ड का फॉर्मूला क्या होता है। तो एनर्जी रिलीज्ड का फॉर्मूला होता है माइनस, जरूर लगाना भूलना मत, minus thirteen point six Z square. What is Z? Z is atomic number into one upon N one का स्क्वायर माइनस एन टू का square. What is N one and N two here? ये दिख रहा है आपको फॉर्मूला, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। ठीक है, रेडियस, ऐसी रेडियस पे भी क्वेश्चन आता है रेडियस निकालने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे एन वन क्या होता है, जहाँ से आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो आया है। ठीक है, हमारे क्वेश्चन में फर्स्ट स्टेट से आया है और ग्राउंड स्टेट पर गया है, तो N two is your ground state और N one is your first state. ठीक है, तो वैल्यू डालते हैं फटाफट, माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स जेड की वैल्यू, हीलियम का एटॉमिक नंबर टू होता है, एन वन है, एन वन क्या है हमारे पास, फर्स्ट स्टेट। तो फर्स्ट स्टेट के लिए जो हमारे एन, एन की वैल्यू होती है वो कितनी होती है, फर्स्ट स्टेट के लिए एन की वैल्यू होती है हमारे पास टू, और ज़ीरो यानी ग्राउंड स्टेट के लिए हमारे एन की वैल्यू होती है वन। तो यहाँ पे आप दोनों का स्क्वायर करो तो one upon four minus one upon one आ जाएगा, ठीक है। सारी वैल्यू सॉल्व करने के बाद आपके पास एनर्जी रिलीज का वैल्यू आ जाएगी, that is fourteen forty point eight electron volt, ठीक है। तो ये आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन था। चलते हैं ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन पे। ओके, तो यहाँ पे ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, calculate the refractive index of material if light of frequency twenty into ten raise to the power fourteen hertz has a wavelength four hundred नहीं है, फोर्टी है यहाँ पे, फोर्टी नैनोमीटर इन इट, ठीक है। फोर हंड्रेड भी हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसी के अकॉर्डिंग आपका सोल्यूशन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तो सिंपल फॉर्मूला, सिंपल नहीं सिंपलेस्ट फॉर्मूला है जो आप यूज़ करते हो। तो यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, velocity is equals to lambda into में फ्रीक्वेंसी, ठीक है। हमें क्या निकालना है इसमें, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है। तो सबसे पहले हम फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी सॉरी सबसे पहले हम स्पीड निकालेंगे। तो स्पीड क्या है हमारे पास, लैम्डा इंटू में फ्रीक्वेंसी। लैम्डा की वैल्यू गिवन है, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू गिवन है, दोनों की वैल्यू को डालो और कैलकुलेट करो, हमारे पास क्या आ जाएगा, स्पीड, ठीक है। तो स्पीड हमारे पास कितनी आ जाएगी, एट इंटू टेन की पावर सेवन मीटर पर सेकेंड। ये जो स्पीड है ये किसकी स्पीड है, ये स्पीड है लाइट की इन दैट मीडियम, जिस भी मीडियम में लाइट ट्रैवल कर रही है उसकी स्पीड है, ठीक है। और हमें क्या निकालना है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, speed of light in air upon speed of light in that medium. तो speed of light in air होता है three into ten raise to the power eight metre per second, और हमने speed of light in that medium निकाला eight into ten raise to power seven. दोनों को कैलकुलेट करेंगे और हमारे पास म्यू की वैल्यू आ जाएगी थ्री पॉइंट सेवन फाइव। और यहाँ पे मैं बता दूँ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की कोई वैल्यू सॉरी कोई यूनिट नहीं होती, ये यूनिट लेस होता है। तो ट्वेंटी एट क्वेश्चन हो गया हमारा। अब चलते हैं ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन पे, जो हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। What is the kinetic energy of electron when it is accelerated through two volt, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी हमें अगर चार्ज कोई वैल्यू दे रखी है, इलेक्ट्रॉन है जैसे कि, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, चार्ज इंटू में पोटेंशियल। तो चार्ज हमारे पास उन्होंने कितना दे रखा है, जो भी इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है, one point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb, ठीक है। तो ये हमारा चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन का, तो वो वैल्यू आप डालोगे। साथ में उन्होंने पोटेंशियल कितना दे रखा है, टू वोल्ट। तो हमने यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की वैल्यू नहीं डाल के सिर्फ ई लिखा है, क्योंकि जो क्वेश्चंस के ऑप्शंस होते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको उसे सॉल्व करना होता है। तो ऑप्शंस में ई दे रखा था, दैट्स वाई ये ई की फॉर्म में। अदरवाइज अगर इसको पूरा सॉल्व करके क्वेश्चन में गिवन होता तो हम इसका पूरा वैल्यू डाल के सॉल्व करते हैं, ठीक है। लास्ट और सच में लास्ट क्वेश्चन फिजिक्स का प्रीवियस थर्टी प्रीवियस के जो ईयर के क्वेश्चन थे वो ये हैं ट्वेंटी टू के।
तो लास्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the value of X so that the equivalent resistance between point A and B is 4.5 ohm. ठीक है, तो यहाँ पे आ गया हमारा क्वेश्चन इलेक्ट्रिसिटी से, एक क्वेश्चन बनता ही था और क्वेश्चन जो है बहुत सिंपल है। आपको एक डायग्राम दे रखा है, ए और बी दो पॉइंट हैं, उसके बीच में बहुत सारे रेजिस्टेंस हैं, हमें उनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करके गिवन है क्वेश्चन में, हमें फाइंड आउट करना है जो एक्स नंबर वाला रेजिस्टेंस है वो कितना होगा। ठीक है, तो क्वेश्चन तो दिख रहा है आपको यहाँ पे, अब देखते हैं कि इसको सॉल्व कैसे करना है। ठीक है, तो देखो पॉइंट ए से स्टार्ट करते हैं। अगर मैं यहाँ से जाऊँ तो यहाँ से जा रहे हैं, यहाँ से जा रहे हैं, तो जो सेवन ओम का रेजिस्टेंस है वो किसके साथ सीरीज़ में है, सिक्स ओम के साथ। ठीक है, और जो टू ओम वाला रेजिस्टेंस है वो किसके साथ सीरीज़ में है, एक्स के साथ। तो सीरीज़ में रेजिस्टेंस कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या होता है, जस्ट प्लस कर देते हैं उसे, यानी कि सेवन ओम प्लस सिक्स ओम। तो यहाँ हम देखते हैं इसका सोल्यूशन, सेवन ओम, देखो सिंप्लीफाई कर दिया हमने सर्किट को, यहाँ पे सर्किट पूरा सिंप्लीफाई हो चुका है। सिक्स ओम और सेवन ओम दोनों एक साथ सीरीज़ में है और टू ओम और एक्स ओम जो है वो भी सीरीज़ में है, और उन दोनों का जो समेशन निकाल के जो आएगा वो दोनों आपस में क्या होंगे, पैरेलल में होंगे। तो यहाँ पे दिखना चाहिए आपको सीरीज़ में दोनों को कैलकुलेट किया हमने, सिक्स ओम प्लस सेवन ओम कितना होता है, thirteen ohm, two ohm plus X ohm कितना होता है, टू प्लस एक्स ओम। तो वो यहाँ पे है। अब ये दोनों इस किस चीज़ में है, पैरेलल में है, और पैरेलल में अगर आपको रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना होता है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, फटाफट बता दो। तो पैरेलल में फॉर्मूला होता है one upon R equivalent is equals to one upon जो भी वैल्यू है thirteen plus one upon two plus X. सारी वैल्यू सॉल्व करो, वन अपॉन आर इक्विवेलेंट की वैल्यू उन्होंने कितनी दे रखी है, फोर पॉइंट फाइव। सारी वैल्यू डालो और कैलकुलेट करो फटाफट। ये मैथ्स तो आनी चाहिए, बेसिक मैथ्स है, फ्रैक्शन कैसे कैलकुलेट करते हैं उसकी मैथ्स है ये। ठीक है, तो यहाँ पे हम कैलकुलेट कर लेंगे और हमारे पास एक्स की वैल्यू आ जाएगी है फाइव ओम। क्या ऑप्शन में ऐसा कोई आंसर था? यस, फाइव ओम। ठीक है, तो ये हो गया हमारा राइट आंसर। तो ये थे हमारे अभी तक के फिजिक्स के question. All the best physics के लिए। बायो के लिए मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बायो प्योर एनसीईआरटी बेस्ड है, लेकिन यहाँ पे जो आपका फिजिक्स का क्वेश्चन है वो थोड़ा टफ है। लेकिन आज जो सेशन था, लास्ट वाला सेशन में मुझे पता है मुश्किल थे थोड़े बहुत क्वेश्चंस, लेकिन आज के जो सेशन था उसमें बहुत सिंपल क्वेश्चन थे, एंटायरली फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन थे। जिसने सिंपल फिजिक्स पढ़ी है या ट्वेल्थ लेवल की बोर्ड की प्रिपरेशन भी की है वो भी ये सारे क्वेश्चंस कर सकता है। ठीक है, तो all the best guys for your physics. और uh, मैंने मैं एक बार फिर से रिपीट कर दूं कि सिलेबस डिफाइंड नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो येलो कलर से बॉक्स, जो येलो कलर से हाईलाइटेड है, आप उसको पढ़ सकते हो। The general standard of each entrance examination will be that of twelfth class under the ten plus two scheme और an equivalent examination of Indian university और बोर्ड। ठीक है, एक और चीज़ जिन्होंने साफ साफ लिख दिया है, no syllabus for examination has been prescribed by the institute. मतलब कि कोई भी सिलेबस उन्होंने डिफाइन नहीं किया है। जो बेस्ड होगी, जो आपका बेसिस है वो टेन प्लस टू लेवल का होने वाला है, ट्वेल्थ क्लास का होने वाला है। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, seventy percent portion will be your from twelfth class and thirty percent जो क्वेश्चंस हैं वो आपके इलेवेंथ क्लास के होंगे। ठीक है, तो बार बार मत पूछो कि ट्वेल्थ का आएगा इलेवेंथ का आएगा, सिर्फ ट्वेल्थ का आएगा, सिर्फ ट्वेल्थ का नहीं आएगा, इलेवेंथ के भी थर्टी परसेंट क्वेश्चंस होंगे, बट जो आपका मोस्टली पोर्शन है वो होगा ट्वेल्थ क्लास से। ठीक है, तो अच्छे से प्रिपेयर करो अभी से, पहले ट्वेल्थ कंप्लीट करो देन इलेवेंथ पे जाओ, क्योंकि ज़्यादा पोर्शन जो है वो आपका, और आपका टारगेट रहना चाहिए AIIMS दिल्ली। अगर AIIMS दिल्ली को टारगेट लेके चलोगे, एम लेके चलोगे कि yes I have to study, मुझे इस कॉलेज में पढ़ना है, तब जाके आपकी जो प्रिपरेशन होगी वो अच्छे से होगी और आपका जो स्कोर होगा वो भी हाई होगा। ठीक है, तो माइंड में लेके चला करो कि आपको AIIMS दिल्ली चाहिए कॉलेज और कोई से कॉलेज नहीं चाहिए। ठीक है, और जिन्होंने जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो NURSING 2 NORCET हमारे चैनल का नाम है और आप इसे अभी भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जो लोग विदाउट सब्सक्रिप्शन देख रहे हैं, सो दैट आगे चल के जो भी नोटिफिकेशन और जो भी अपडेट हो वो आपको तभी के तभी मिल जाए। ठीक है, चलते हैं, all the best for your preparation. अच्छे से प्रिपेयर करो, जहाँ पे भी कोई डाउट हो, कुछ भी हो, आप मुझे इंस्टाग्राम पे या टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं और यूट्यूब पे भी कमेंट कर सकते हैं, और मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं आपके सारे रिप्लाईज़ करूँ। ठीक है, क्योंकि मैंने ये यूट्यूब चैनल सिर्फ इसलिए स्टार्ट किया है क्योंकि आप लोगों को कोई नॉलेज नहीं थी, बहुत सारे लोगों को अभी भी नॉलेज नहीं है, नर्सिंग के बारे में कोई आइडिया ही नहीं है। That's why I have started this channel. तो मेरा पर्पस, जो मेरा एम है, सिर्फ यही है कि सब लोगों को इस बारे में अपडेट रहें, सब लोग नर्सिंग के बारे में, और अच्छा एक्सेल करें उसके अंदर। ठीक है, okay, bye bye, take care, thank you for watching.